नमस्कार दोस्तों, आज हम एनालिसिस करेंगे एक और लकी पाम का और जानेंगे इस पाम की खास बात। ये है थर्टी इयर्स ओल्ड फीमेल। इनके कुछ क्वेश्चंस हैं कि इनके हेल्थ इश्यूज़ कब ठीक होंगे और करियर का आगे क्या प्रोस्पेक्ट्स दिखता है, मनी का क्या प्रोस्पेक्ट है। घर में पिता और भाई से बहुत अच्छे संबंध नहीं हैं, उनको ये बर्डन लगती हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि इनका पाम क्या बताता है। साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि इनका शादी में इंटरेस्ट नहीं है और जैसे कि इनका मन स्पिरिचुअलिटी में डिवोशन डिवोशनल मन इनका ज़्यादा रहता है, भक्ति भाव में मन ज़्यादा लगता है। तो चलिए आइए देखते हैं इनका पाम हमें क्या बताता है। सबसे पहले हम देखते हैं पाम अच्छा सुंदर सा पिंक कलर का पाम है। पाम में अगर बात करें तो ये देखिए लाइंस बहुत लाइट है, देखा जाए तो जैसे कि पाउडर वगैरह लगाने के बाद भी थोड़ा सा हल्की हल्की लाइंस ही हैं इनके हाथ में। ऐसे लोग जो जीवन में होते हैं ना कि इनकी लाइफ में ऐसा लगता है कि चीज़ें थोड़ा धीरे आ रही हैं, स्लो चल रहा है, कुछ चीज़ें बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिल रहा है। शुरुआती जीवन खास तौर से ट्वेंटी से लेकर थर्टी तक का जीवन इनका ऐसा चलता है। ऐसा लगता है कि चीज़ों को पाने के लिए स्ट्रगल कर रही है, क्योंकि रेखाओं का जो हल्कापन होता है, जो रेखाएँ जब हल्की होती हैं तो रिजल्ट्स भी हल्के आते हैं। परंतु ये ऐसी चीज़ें जीवन में, पूरे जीवन में ऐसा नहीं चलता, समय बदलता है और इनके जीवन में बहुत सारी अच्छी बातें भी होती हैं जो कि हम आगे वीडियो में देखेंगे। तो जब हम देखते हैं ऐसा इनके जीवन में क्यों हो रहा है और क्या चीज़ें मैंने नोटिस करी इनके पाम में, तो सबसे पहले जब हम देखते हैं तो रेक्टेंगुलर पाम है। रेक्टेंगुलर पाम की मैं हमेशा कहती हूँ कि जो मस्तिष्क रेखा होती है वो हमेशा लंबी होती है। क्रिएटिविटी और टैलेंट की कमी नहीं है इनके अंदर, क्रिएटिविटी टैलेंट बहुत है। अब प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? प्रॉब्लम आ रही है, देखिए ये मस्तिष्क रेखा सारी बात समझा रही है, पूरी जो हाथ का जो सार है वो मस्तिष्क रेखा ने खुद कह दिया। ये देखिए, जब इतनी कठिन मस्तिष्क रेखा हो, डिस्टर्बेंस हो मस्तिष्क रेखा में, तो इंसान के जीवन में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ हो रही होती हैं और हर तरफ से निराशा। जो आता होगा वो इन्हें धोखा देके जाता होगा। अगर ऐसे लोग रिलेशनशिप में आए, शादी कर लेती हैं, अगर ये तीस वर्ष इनकी एज है, शादी करती है तो भी शादी में धोखा मिलता, रिलेशनशिप में धोखा मिलता है। और ऐसे में अपने ही खुद के परिवार वाले, चाहे पिता भाई, चाहे आप कोई भी कह लें, अपने सगे भाई बहन भी, अपने माता पिता भी, सब बुरा मानते हैं, सब उनको गलत समझते हैं। होता है ना कि आपको हर कोई जो आता है एकदम कि भाई तुमने गलत करा है, तुम्हारी गलतियां हैं सारी, हर चीज़ का इल्ज़ाम इनके ऊपर आना। जैसे होता है ना गलती दूसरे की भी हो तो भी इल्ज़ाम इन्हीं के ऊपर आ जाना, ऐसा कुछ फेस करना। और ये यव का चिन्ह तो अर्ली ट्वेंटीज़ का बताता है। ये समय मतलब ऐसा लग रहा है कि ये बल्कि अट्ठारह से लेके पच्चीस वर्ष तक तो और ख़राब चीज़ें हैं देखना जीवन में। उसके बाद भी देखें तो एक यव का निशान और ये देखिए गड्ढा टाइप का सा महसूस हो रहा है, इसको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, ये अलग से अलग से रेडनेस आ रही है, लाली अलग से आ रही है, तो ये समय ऐसा जब निशान हाथ में आ जाए तो समझिए लाइफ के जो कम से कम दस एक साल बारह साल जीवन के बड़े ख़राब जाते हैं। और कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो नहीं आई हो, झंझुड़ जाता है इंसान, परेशान हो जाता है, ऐसा लगता है जैसे कि मैं तो निचुड़ सी गई, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मेरा जीवन ऐसा कैसे बन गया। मैं मैं देखो हर कोई खुश है, हर किसी को जीवन में उपलब्धियाँ हासिल हो रही है, करियर भी अच्छा बना ले रहे हैं लोग, लोगों के पास अच्छा हँसी खुशियाँ हैं, मेरे पास ही है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों है। ये क्वेश्चन इनके माइंड में बार बार आता होगा कि मैं ही मतलब मैंने ऐसा क्या गलती कर दी, मैंने ऐसा क्या कर्म करे हैं कि जो मेरे को इतना भुगतना पड़ रहा है। माता को कष्ट भी होता है ऐसे लोगों के जीवन में कि जैसे कई बार होता है कि माता का स्वास्थ्य कम ठीक रहना, इस तरह की चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं। अब ये देखिए, ये हेल्थ इश्यूज़ भी देते हैं। क्या होता है, मेंटल स्ट्रेस तो देता ही देता है, हेल्थ इश्यूज़ भी। इनके हेल्थ इश्यूज़ भी वो माइंड से भी रिलेटेड है। होता है ना डिप्रेशन सा, हर तरफ से, मतलब कोई दोस्त ना होना, जो भी आता है वो होता है ना कि इनके जीवन में चल क्या रहा है, टो लेके और चार बात सुना देना, ऐसा लगता है कि मैं किसी अंधेरे कमरे में बंद हो गई हूँ और वहाँ से निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा, ये वाला फील आना। तो ये यव के निशान जब इतने बड़े बड़े होते हैं तो इंसान का काफ़ी जीवन तो ऐसा लगता है इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स में निकल गया, बाहर निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा। लेकिन फिर भी फिर भी मैं बोलूँगी कि ऐसा नहीं है कि इंसान का जीवन हर वक्त ऐसा चलेगा, काफ़ी आगे जीवन में अच्छी चीज़ें भी होती हैं। यहाँ पर देखें तो ये देखिए, ये ये जो समय है अगर देखा जाए तो प्रॉब्लम्स है, ये धीरे धीरे ख़त्म हो रही है, लाइन जो है थोड़ी थोड़ी नॉर्मलाइज होती जा रही है। यहाँ तक आते आते ये देखिए, ये ये देखिए पहले से ही वन टू थ्री, वन से बेटर टू है, टू से बेटर थ्री है। तो ये धीरे धीरे अब इनकी प्रॉब्लम्स जीवन की ख़त्म होंगी आगे। अभी ऐसा लगता होगा काफ़ी जो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स थी उनसे तो ये बाहर आ रही हैं, लेकिन और भी जो बड़ी प्रॉब्लम है उनसे भी ये बाहर आ जाएंगी। इनके जीवन में अगर मैं देखूँ तो तकरीबन अभी इनकी एज थर्टी वर्ष है। देखिए यहाँ पर भी डिस्टर्बेंस है, तो डिस्टर्बेंस तो चल रहा है, लेकिन जैसे ही ये और आगे बढ़ेंगी, थर्टी टू के आसपास आएंगी, चीज़ें नॉर्मलाइज होने लगेंगी। और थर्टी फाइव पे तो और ज़्यादा चीज़ें बेटरमेंट होगी, थर्टी एट पे और इस तरह का बेटरमेंट ये धीरे धीरे देखती चलेंगी। मतलब जितनी मुसीबतें आनी थी वो आ चुकी, अब रिलैक्स का टाइम है। आगे जैसे होता है ना कि एक इंसान को शांति सी मिलती है मन की, और जैसे इन्होंने कहा कि शादी करने का मन नहीं है, तो देखिए शादी वाला हाथ ये है नहीं, और वो क्यों नहीं है वो हम भी हम आगे देखेंगे। तो ये धीरे धीरे इनको ना एक साई ऑफ रिलीफ मिलना, शांति मिलना, सुकून सा आना कि जीवन में, इस तरह की चीज़ें मुझे दिखती हैं इनके हाथ में। अब इनके हाथ में ये देखिए, तो ये तो हमने मस्तिष्क रेखा का डिस्क्रिप्शन देखा, और मस्तिष्क रेखा जब इतनी लंबी हो ना, क्रिएटिविटी टैलेंट बहुत है, बहुत कुछ कर सकती हैं, लेकिन क्या है जब माइंड में ना शांति ना हो, जब इंसान अपने मन में इतना ज़्यादा दुख हो, दुखी हो और चारों तरफ नेगेटिविटी हो, तो ऐसे में इंसान राइज नहीं कर पाता, ऐसे में इंसान अपने लिए कुछ अच्छा नहीं सोच पाता। और हर कोई उसको जब अपने खुद के लोग, घर के लोग गलत समझने लगते हैं ना, तो और टूटा सा हो जाता है इंसान। मतलब इनकी मस्तिष्क रेखा देख के लगता है कि ये मतलब कि अंदर से कितनी टूटी हुई है मतलब माइंड ऐसा लगता होगा रात को ठीक से नींद भी नहीं आती होगी, ढंग से ना खाना खा पाना, ना ठीक से नींद आना, डिप्रेशन सा और नेगेटिविटी भर जाती है और माइंड में ऐसा लग रहा है मेरे तो एक मिनट की शांति नहीं है, ये मेरा जीवन कैसा हो गया, ऐसा कुछ फेस करना। और इनके जीवन में कुछ ट्रेजेडी वाला सीन भी लगता है मुझे, ये कोई अठारह से पच्चीस, अट्ठाईस वर्ष तक का अगर मैं समय देखूँ तो कुछ ट्रेजिक इन्होंने बहुत देखा है, ख़राब देखा है। मतलब अभी तक जीवन में इन्होंने जो देखा वो इतना ख़राब देखा है कि यही जानती हैं कि ये समय इन्होंने कैसे काटा। खैर, अब लेकिन आगे समय हमें बहुत अच्छा दिखता है, जो हुआ सो हुआ। कई बार होता है कि हमें जो ईश्वर द्वारा जो दुख दिए जाते हैं, हमारी किस्मत में जो दुख लिखे होते हैं वो हमें भोगने पड़ते हैं। अब आगे के लिए मैं इनको उपाय बोलती हूँ कि ये गायत्री मंत्र का जाप करें। गायत्री मंत्र का जाप सबसे अच्छा है। ये जितनी भी जो प्रॉब्लम्स ये देख रही हैं, अभी का प्रेजेंट का जो समय अगर हम बात करें उसमें और क्या बेटरमेंट हो सकता है, तो उस चीज़ को और इस, ये जो रेखा का असर को जो नलीफाई करना, उसको असर को काफ़ी हद तक कम करना, तो सबसे अच्छा उपाय होता है गायत्री मंत्र का जाप, जो बहुत स्ट्रांग होता है और एक कवच का काम करता है। जब इंसान गायत्री मंत्र का जाप किया जाता है ना, तो सुबह के समय करें, नहा के सुबह के समय गायत्री मंत्र बोले, तीन बार गायत्री मंत्र बोल के अपना दिन की शुरुआत करें। तो ऐसे में क्या होता है कि जो नेगेटिव वाइब्स होती हैं, नेगेटिव एनर्जीज होती हैं, जो हमारे ब्लॉकेजेस होते हैं, ब्लॉकेजेस खुल जाते हैं, तो हमें अपॉर्चुनिटीज़ भी आने लगते हैं, नई रास्ते खुलते हैं, नई राह आती है हमारे जीवन में और नेगेटिविटी दूर हो जाती है। तो जब हमारे खुद के ब्लॉकेजेस ख़त्म होते हैं तो हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी आती हैं, हम आगे अच्छा सोच सकते हैं, अपने जीवन में अपने बेटरमेंट बनाने के लिए, जीवन को बेटर बनाने के लिए सोच सकते हैं। बीमारियां ठीक होने लगती हैं। आप इलाज तो करा ही रहे हो, लेकिन आपकी जो हेल्थ जो है वो भी एक तरह का गायत्री मंत्र कवच का काम करता है और आपको प्रोटेक्शन देता है। अब चलते हैं इनकी भाग्य रेखा पर। तो यहाँ देखिए भाग्य रेखा इनकी ऐसे स्मूथ चल रही है, ये इस तरह से यहाँ से भी ये देखिए भाग्य रेखा अच्छी है जीवन में। देखिए अगर हम करियर की बात करें तो भाग्य रेखा लाइट ज़रूर है लेकिन डिनाई नहीं करती, अच्छा करियर ये बना सकती हैं। और इस समय इनकी ये तीस वर्ष है, तो ये देखिए यहाँ से भी ये रेखा चलती जा रही है, कंटिन्यूस रेखा चलती जा रही है। तो इनको अपनी इस रेखा का इस्तेमाल करना चाहिए। जब ये गायत्री मंत्र का जाप करेंगी तो इस रेखा में भी पावर आएगी। ये रेखा अपने आप, जैसे कहते हैं ना कि जब ब्लॉकेजेस हटेंगी, इनकी रेखाओं में भी जैसे एक पॉजिटिविटी आएगी। आपको जब मैंने देखा है कि लोग छः महीने तक जो लोग गायत्री मंत्र का जाप करते हैं लगातार छः महीने तक, तो उनके हाथ में नेगेटिव एस्पेक्ट्स जो होते हैं ना वो धीरे धीरे नलीफाई होने लगते हैं। और, और अगर दो तीन साल तक लगातार कर ली जाए तो काफ़ी हद तक हाथ में इम्प्रूवमेंट आ जाता है, नेगेटिव रेखाएं छट जाती हैं और पॉजिटिव रेखाओं का अच्छा असर मिलने लगता है। तो देखिए यहाँ पर देखा जाए तो करियर का भी प्रॉस्पेक्ट अच्छा है, तो नौकरी के योग भी बनते हैं, ये नौकरी भी अच्छी कर सकती हैं। यहाँ पर इनके हाथ में देखिए बुद्ध रेखा भी बहुत बढ़िया है। ये यहाँ पर जब इस तरह की रेखा होती है ना, और ये देखिए ये इस तरह की रेखा, ये मछली टाइप सिंबल भी बना रही है। धन की कमी नहीं होती इनको, ये धन अच्छा बना लेते हैं ऐसे लोग।
जैसे कहना चाहिए कि अच्छा पैसा कमाना, एक कहना चाहिए कि एक पैसा कमाने की एक अगर ये कुछ तो पैसा कमाने के अच्छे योग बनाती है। अभी कुछ कंसल्टेंसी वर्क अगर ये करना चाहती हैं, कोई अपना काम भी करना चाहती हैं, उसके भी योग इनके हाथ में दिखते हैं। और ये देखिए मछली नुमा सिंबल बन रहे हैं, बुद्ध रेखा पे ही मछली नुमा सिंबल है, इनको पैसे की कमी नहीं रहेगी, पैसा ये बहुत अच्छा भी बना सकती हैं। एक अच्छे परिवार में जन्म लेना, पैसे एक होता है ना कि आपको रुपए पैसे सबके साधन हैं आपके पास, और अगर आप आगे खुद भी अपने बलबूते से अच्छा पैसा आप बना सकते हो, ये सारी चीज़ें हमें इनके हाथ में दिखती हैं। अब खैर आगे चले तो इनके देखिए ये यहाँ पर ये लाइफ लाइन को देखिए, ये लाइफ लाइन इसको देखिए आप, शुरुआती लाइफ लाइन डिस्टर्ब है, बाद की लाइफ लाइन देखें तो बहुत स्मूथ है, बहुत स्मूथ चल रही है लाइफ लाइन। तो ये शुरुआत जो भी प्रॉब्लम है ये शुरुआत के समय की है। जैसे ये अपना थर्टी टू वर्ष पार करती हैं तो इनके जीवन में प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक ख़त्म होने लगेंगी। थर्टी टू से बल्कि मैं बोलूँगी थर्टी फाइव तक में इतना चेंज आएगा, अपने आप एक पॉजिटिविटी का एहसास होना, जीवन में धीरे धीरे चीज़ों का बदलना। थर्टी फाइव तक ये थर्टी टू तक काफ़ी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो चुकी होंगी, थर्टी फाइव तक तो बिल्कुल ऐसा लगेगा कंप्लीट ट्रांसफॉर्म हो गई, इस तरह की चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें और जीवन देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरा अच्छा चलेगा इनका। पैसा कमाने के अच्छे अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स इनके जीवन में हर तीन तीन पाँच पाँच साल में दिखाई देते हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ और एक चीज़ और मैं बोलूँगी, ये देखिए ये तो चल ही रही है, बीच में देखिए थर्टी एट पर भी पैसा खर्च करने के योग, थर्टी फाइव पर भी है और फोर्टी टू पर भी है पैसा खर्च करने का योग, फोर्टी एट पर भी है। फोर्टी एट पर तो कुछ और भी बड़ा अच्छा शुरू करेंगी, ऐसी चीज़ें मुझे दिखती हैं इनके हाथ में। यहाँ पर मैं एक चीज़ और डिस्क्राइब करूँगी, ये देखिए मुझे इनके हाथ में एक बड़ा अच्छा लोटस का चिन्ह इनके हाथ में दिख रहा है, हल्का है हालांकि, और लेकिन ये लोटस का चिन्ह बहुत बढ़िया है। तो ये डिनाई नहीं कर रहा चीज़ों को, तो भले ही अभी आज का जीवन इनका स्लो हो, परेशानियाँ भरा हो, लेकिन आगे जीवन मुझे बहुत बढ़िया दिखता है। अब इनके हाथ में देखिए हृदय रेखा, हृदय रेखा डिस्टर्ब है। जैसे होता है ना कि आपको दूसरों के ताने सुनने पड़ रहे हैं, दिल पे बातें ले लेना, बातों के बारे में ज़्यादा सोचा विचारी करना, तो वो घबराहट सी रहना, ये चीज़ का प्रॉब्लम है। मेंटल स्ट्रेस और घबराहट, दो चीज़ों ने इन्हें परेशान किया हुआ है, उसका असर इनकी बॉडी पे भी आ रहा है। अब यहाँ पर इनके देखें तो ये देखिए धन की तिजोरी बहुत बढ़िया है, और ये देखिए यहाँ बैंक बैलेंस भी अच्छा बना लेंगी। तो ये चीज़ें हमें, और ये मेन जो चीज़ इनके हाथ में, ये मछली का चिन्ह, इनको अपने देखिए करियर को लेके अगर ये आगे बढ़ें तो ये बुद्ध रेखा बहुत सपोर्ट कर रही है। कोई कंसल्टेंसी वर्क या कमीशन बेसिस वर्क भी बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए। इनके लिए मतलब ये डिनाई नहीं करती है पैसे रुपए की सिचुएशन जिसके हाथ में यहाँ पर अगर फिश का सिंबल आ जाए तो बहुत ज़बरदस्त पैसा अच्छा बनाता है वो जीवन में, उसके हाथ में एक ताकत होती है। लेकिन क्या है वो ताकत जो है ना सारी नेगेटिविटी में इस वजह से कन्वर्ट हो गई, जो हमने इनका भी पास्ट देखा।
तो हाथ में चीज़ें डिनाइड नहीं है, हाथ बहुत अच्छा है मैं ये बोलूँगी, और चीज़ें काफ़ी कुछ आगे कर ले जाएंगी। अब ये देखिए, ये, ये काफ़ी स्टार्टिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल वाली है, लेकिन बाद में चीज़ें काफ़ी रिलैक्स, रिलैक्सेशन वाली है। यहाँ पर देखिए ये इस तरह का फिंगर है, गुरु की फिंगर इधर टिल्ट है। तो अब देखिए यहाँ पर ये सूर्य की फिंगर लंबी है। जब भी सूर्य की फिंगर लंबी होती है, इंसान अपने बलबूते पे बहुत कुछ करने की हिम्मत रखता है और अपने बलबूते से ही उसको नेम फेम मिलता है और कोई चीज़ बैठे बिठाए नहीं मिलती। यहाँ चीज़ ये देखिए, ये छोटी फिंगर फर्स्ट फैलेंस तक नहीं आ रही। ऐसे में क्या होता है, इंसान के भोला स्वभाव होता है, भोलेपन के कारण ही वो ठगा जाता है। जो आता होगा जीवन में इनके फ़ायदा उठा के जाता होगा इनसे, कि इनसे कैसे इनको मैनिपुलेट करा जाए, कैसे इनको धोखा दिया जाए, इस तरह की चीज़ें इंसिडेंट्स इनके साथ होते होंगे। ये देखिए खर्च करने की शौकीन भी दिखती हैं। और ये देखिए ये इस तरह से ये यहाँ पर भी गैप है। ये तो शक जैसे होता है ना, मन में इच्छाएं बहुत हैं, जैसे कई बार होता है कि मैं ये करना चाहती हूँ, मैं वो भी करना चाहती हूँ, ऐसी इच्छाएं बहुत हैं इनके मन में, लेकिन क्या है कारणवश पूरी नहीं हो पा रही। जैसे एक होता है ना बर्डन में दबा हुआ इंसान या अपने ही जीवन में प्रॉब्लम से घिरा हुआ इंसान, वो चीज़ वाला हाथ मुझे लगा। लेकिन फिर भी मैं अब भी कहूँगी कि आगे जो चीज़ें बेटरमेंट हैं इनको बहुत रिलीफ, जैसे जैसे अब समय बदलेगा, अभी जैसे थर्टी ईयर्स की हैं, थर्टी टू पे तक आते आते ऐसा लगेगा बहुत रिलीफ मिल रहा है, मेरी मेरी ज़िंदगी से काफ़ी अच्छा बेटर मैं हो गई हूँ, पच्चीस तीस परसेंट का बेटरमेंट मिलना, थर्टी टू से थर्टी फाइव में, और ऐसा लगेगा कि मेरी तो जीवन की सेवेंटी एट्टी परसेंट प्रॉब्लम्स ख़त्म हो गई, ऐसा वाला चीज़ें लगना। और अब ये देखिए इनके चलते फिंगरप्रिंट्स पर, अब देखिए यहाँ पर ये इस तरह का उन लूप है। ऐसे लोग जीवन में दूसरों के लिए काफ़ी कुछ करते हैं, दूसरों के लिए एक होता है ना सेवा भाव रखना, एक दूसरों की सिंपैथी रखना, दूसरों को, को हेल्प करना, ये नेचर उनका देखा जाता है। यहाँ पर देखिए इस तरह का एक टेंटेड आर्च है। ऐसा लगता है ऐसे लोगों के जीवन में ना इन्हें फील आता होगा एक मुसीबत ख़त्म नहीं हुई दूसरी आके खड़ी हो गई, ये चीज़ों का सामना बहुत करा होता है इन्होंने, लेकिन फिर भी अपने जैसे कहते हैं ना मुसीबत झेल झेल के काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं और इन्हें पता रहता है कि अब ये मुसीबत आई है, कोई बात नहीं, पिछली बार भी आई थी, मैंने इस तरह से सॉल्व करी थी, अब आगे भी मैं कर लूँगी। इस तरह का एटीट्यूड इनका बन जाता है जो इनको आगे जीवन की कठिन परिस्थितियों को फेस करने में बहुत हेल्प करता है। फिर एक दिन ऐसा आता है कि इनकी जो परिस्थितियाँ वो खुद ही धीरे धीरे करके अपना ख़त्म होने लगती हैं और ये इतने मजबूत और पक्के हो जाते हैं कि फिर वो कठिनाइयाँ कठिनाइयाँ महसूस नहीं होती और वो कठिनाइयाँ जैसे एक आते एक होता है ना एक टाइम पीरियड के बाद आना ही बंद कर देती हैं।
अब देखिए यहाँ पर इस तरह का एक इनके हाथ में, ये देखिए, ये कुछ पिकॉक साइन टाइप मुझे दिख रहा है, ये देखिए, ये जीवन में क्या होता है, ऐसे लोगों का मैंने देखा है कि आधा जीवन फ़र्स्ट हाफ़ एक अलग तरीके का चलता है और बाकी का हाफ़ अलग तरीके का चलता है। करियर में भी ऐसा लगता है कि कोई ना कोई एक ट्विस्ट टर्न आता है जीवन में, करियर में, जीवन में, नहीं अपने आसपास के एनवायरनमेंट में। सूर्य की फिंगर है तो करियर में भी चेंज लेकर आता है। ऐसा लगता है कि जीवन में कि आपका फ़र्स्ट हाफ़ कुछ अलग तरीके से चला, बाकी का हाफ़ कुछ अलग तरीके का चला, ऐसा बड़ा चेंज इनके जीवन में आता है। और ये लोग जैसा होता है ना, समाज को दिखा देते हैं कि हाँ हम भी कुछ हैं, तुम आप लोग आके सिर्फ हमें सुना के जाते हो, ऐसा नहीं है, मैं अपने दम पे बहुत कुछ करके दिखा के होता ना मान सम्मान कमाना, और फिर वो लोग मानते हैं कि हाँ ये देखो कितना कुछ इसने कर लिया, हम तो इसको ऐसे ही समझते थे। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए, ये इस तरह का उन्हें लूप है। तो स्टॉक शेयर मार्केट, जुआ सट्टा, इस तरह की चीज़ों से दूर रहना चाहिए, नहीं तो नुकसान होता है। और कई बार क्या होता है कि अपने जैसे इनका भोला स्वभाव है तो लोग ये लोग ठके भी जाते हैं कि किसी ने पैसे मांगे, पैसे दे दिए तो पैसे लौट के नहीं आना, इस तरह का प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाता है। तो इसलिए सोच समझ के इन्वेस्ट करें। अब चलते हैं इनके हाथ में थंब की ओर। अब देखिए यहाँ पर ये इस तरह का उन्हें लूप है, ये देखिए। ऐसे में क्या होता है, ऐसे लोग जीवन में अपने फैमिली अपने फैमिली मेंबर्स को बहुत लगाव रखते हैं, अपने फैमिली के लिए भी काफ़ी कुछ करना चाहते हैं। इनका अंगूठे पे ये देखिए, ये कितने कस कस के काफ़ी ज़्यादा ये डार्क ये लाइन्स है, ये मन में शांति नहीं है इनके, टेंशन और होता ना एक मन में खुशी का एहसास ना होना, एक इस तरह की अशांति फैली हुई मन में, ये चीज़ दिखती है। यहाँ पर देखें, ये देखिए will power और ये लॉजिक प्लानिंग का क्षेत्र बहुत अच्छा है। थोड़ी will power बढ़ाएं, जो भी करना चाहती हैं will power बढ़ाएंगी तो जीवन में और अच्छी सफलता मिलेगी। ऐसे लोगों को क्या होता है कि जैसे कोई काम करने की सोची, थोड़ी देर बाद लगेगा अरे छोड़ो फिर कभी देखेंगे, इस तरह का प्रॉब्लम आने लगता है। लेकिन सब प्लानिंग्स बहुत अच्छी हैं इनके पास में, आइडियाज़ बहुत अच्छे हैं, लेकिन मन में जैसे शांति नहीं है ना, तो मन डिस्टर्ब बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये सोचती हैं कि करूँ नहीं करूँ, करूँ नहीं करूँ, तो इनके काफ़ी सारे प्लान्स अधूरे रह जाते होंगे। यहाँ पर ये देखिए, ये आपका सिंबल बहुत बढ़िया है, एक अच्छे संस्कारी परिवार में जन्म लेना, परिवार की मान मर्यादा फॉलो करना, ये चीज़ें दिखती हैं। और ये देखिए, जब इस तरह का उन्हें लूप होता है ना, तो इनके अंदर ना दूसरों की हेल्प करने की इच्छाएं बहुत होती हैं। इनके गुरु के पर्वत पर भी हमने ये चीज़ देखी। तो ये क्या होता है कि एक इंसान को ना एक सेल्फलेस सर्विस वाला इंसान वो बनाता है। अब अंगूठा एकदम स्ट्रेट है, अगर हम देखें तो एकदम स्ट्रेट खड़ा हुआ है, लेकिन जब ये सोचती होंगी कि आज मुझे करना है, मैं करूँगी, करके दिखा सकती हूँ, उस दिन बस इन्हें कोई फिर रोक नहीं सकता। अब इनके फिंगरप्रिंट्स पे चलते हैं, लेफ्ट हैंड के फिंगरप्रिंट्स पे देखें वहाँ क्या मिलता है।
अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो टेंटेड आर्च है, ये देखिए। तो जैसे मैंने कहा फ़र्स्ट हाफ़ जीवन का अलग तरीके का होना और बाकी हाफ़ अलग तरीके का होना। लेफ़्ट हैंड पर ये इस तरह का टेंटेड आर्च है तो इनके जीवन का फ़र्स्ट हाफ़ स्ट्रगल वाला रहता है और बाकी का हाफ़ काफ़ी कुछ देखे जाता है। यहाँ पर देखिए ये इस तरह का टेंटेड आर्च अगेन यहाँ पर हमने राइट हैंड में भी सेम यही देखा था। तो होता क्या है कि ये जीवन के उतार चढ़ाव बहुत आते हैं। ये लोग जान जाते हैं कि हमें अपनी कठिनाइयों के लिए कैसे रास्ता निकालना है। ये हर चीज़ का सोल्यूशन, हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने में ये काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। परंतु ये चीज़ें सब इनकी थर्टी फाइव तक आने के बाद ये चीज़ें निकल के आती हैं कि ये जो होता है ना कि प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, प्रॉब्लम किस तरह से सॉर्ट आउट करनी है, प्रॉब्लम आए ही ना उसके लिए मैं क्या करूँ, वो चीज़ों के जो सोल्यूशंस होते हैं वो ये बहुत अच्छे से बनाना जानते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया चक्र का निशान इनके हाथ में सूर्य की फिंगर पर है। जब भी इस तरह का चक्र का निशान सूर्य की फिंगर पर आता है, ऐसे लोगों को पिता की तरफ़ से काफ़ी सपोर्ट होती है। लेफ़्ट हैंड का चिन्ह है तो जैसे होता है ना कि बाई बर्थ भी बहुत सपोर्ट मिलना, आगे भी जीवन में सपोर्ट मिलता है। और इनको ये लोग मतलब इनको जैसे बाई बर्थ टैलेंट भी होता है इनके पास में, ऐसा नहीं कि कोई टैलेंटलेस लोग हैं, टैलेंट बहुत होता है। और पिता का सपोर्ट के इन द सेंस की अच्छी पढ़ाई लिखाई, आगे बढ़ने में हेल्प करना, और जैसे होता है कि कोई चीज़ की ज़रूरत है तो पिता का सपोर्ट मिलना, ये चीज़ होना। पिता भले ही गुस्सा करे, भले ही कुछ भी कह ले, लेकिन at end of the day वो आपके साथ खड़े होंगे कि हाँ ठीक है, मैं करना चाहती हूँ, मैं तुम्हें सपोर्ट करता हूँ। हाँ, ऐसे मतलब चाहे एजुकेशन की बात हो या किसी भी मैटर में कि ठीक है हम तुम्हारा साथ देंगे, इस तरह का सपोर्ट उनको काफ़ी अच्छा मिला होता है जीवन में। अब देखिए यहाँ पर इस तरह का उन्ना लूप है, तो ये हमने राइट हैंड में भी सेम यही देखा था। तो स्टॉक शेयर मार्केट, जुआ सट्टा, इस तरह की चीज़ों से दूर रहना चाहिए। अब चलते हैं लेफ़्ट हैंड पर। लेफ़्ट हैंड के थंब थंब पर देखें वहाँ क्या मिलता है। देखिए यहाँ पर इस थंब पर देखिए कितने कट्स हैं, ये देखिए ये पूरा टोटली मतलब मेंटल स्ट्रेस से भरा हुआ। अब ये जब गायत्री मंत्र का जाप शुरू करेंगे तो ये मेंटल स्ट्रेस अपने आप खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। ये मेंटल स्ट्रेस अपने आप इनका जो है, ये लाइंस जो है मेंटली भी इनका जो स्ट्रेस है वो ख़त्म तो होगा ही, साथ में लाइंस का भी जो नल, असर है वो नलीफाई हो जाएगा। जब देखिए नेगेटिव रेखाएँ इतनी हाथ में हों तो इंसान सोच नहीं सकता, या कोई आइडिया आया भी तो पता चला कि एक ऐसी मुसीबत आ गई जिसकी वजह से वो आइडिया साइड में चला गया, वो इन, इनके साथ होता होगा जिसकी वजह से ये इनके रिजल्ट्स नहीं आ पा रहे और परिवार की नज़रों में भी इंसान बुरा बन जाता है। यहाँ पर देखिए ये उन्ना लूप है, तो जीवन में हम कह सकते हैं काफ़ी कुछ करने की इच्छाएँ भी रखती हैं और ये उन्ना लूप जो है इंसान के जीवन में एक अच्छा बदलाव भी लेकर आता है। दूसरों के लिए बहुत कुछ करना, डिवोटेड रहना, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। ये देखिए यहाँ पर ये दो यफ के निशान है। देखिए फर्स्ट हाफ अलग तरीके का, सेकंड हाफ ये देखिए ये खुद भी दिखा रहा है ये।
और अब हम इनके दस के दस उंगलियों को समराइज़ करें तो हमें इनके हाथ में एक चक्र का निशान सूर्य की फिंगर पे हमने देखा, बाकी हमने उन्नत लूप्स देखे, टेंटेड आर्च भी देखे। जब भी इस तरह के टेंटेड आर्चेस हाथ में होते हैं, मैंने देखा जीवन में उतार चढ़ाव ज़रूर आते हैं, लेकिन फिर भी लेफ़्ट हैंड में है तो यानी कि पहले का जीवन जैसे कि फ़र्स्ट हाफ़ उनका इस तरह का रहा, बाकी जो है सेकंड हाफ़ में जीवन में मुझे काफ़ी आरामदायक जीवन लगता है। लगता है कि जीवन में काफ़ी ये कुछ अच्छा करेंगी, काफ़ी आगे भी बढ़ेंगी और अपनी जो इनकी प्रॉब्लम्स है वो एक एक करके सॉर्ट आउट होती चलेगी। तो ये चीज़ें हमें इनके हाथ में दिखती हैं। अब इनके हाथ में चलते हैं पाम पर, देखें पाम में हमें, माउंट्स में हमें क्या बताते हैं। अब देखिए इन्होंने कहा कि इनको शादी करने का मन नहीं है, शादी में मन नहीं है इनका। अब ये देखिए यहाँ पर गुरु पर्वत दबा हुआ है, तो ऐसे में गृहस्थ जीवन के टुवर्ड्स, और एक शुक्र भी देखिए आप, शुक्र भी इनका इस तरह का बोनी टाइप का है। तो ऐसे लोगों का ना गृहस्थ जीवन में मन नहीं लगता। गृहस्थ जीवन में ऐसा उनको ना कोई चाह नहीं होती कि मैं मैं आ, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस भी जीवन में हो जाता है कई बार कि परिवार की मैं आगे शादी करूँ और परिवार करूँ, ये सब चीज़ें उनके मन में नहीं होती। मतलब marriage is not a not their cup of tea, इस तरह का फील उनके अंदर होता है। और ये क्या होता है कि जैसे कि इन्होंने कहा, खुद भी कहा स्पिरिचुअलिटी में मन होना। देखिए यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये वलय बन रहा है, एक खिड़की का चिन्ह भी है जो अकस्मात धन लाभ के योग भी बनाता है, साथ में ये इस तरह का इनका गुरु वलय है। तो ये ये समाज की सेवा करें, लोगों की सेवा करें, इस तरह की मन में अच्छे कर्म करो, इस तरह के मन में इनके स्पिरिचुअलिटी में मन लगना, ये सब मन में इनके विचार आता होगा। अब देखिए ये यहाँ पर ये एपेक्स का चिन्ह है, तो time to time knowledge update करना, इस तरह की चीज़ें दिखती हैं। और अब ये देखिए शनि पर्वत इनका दबा हुआ है, हालांकि यह लोटस का चिन्ह था, लेकिन शनि पर्वत दबा होने का कारण यही है कि मन में अशांति होना, मन में खुशियाँ ना होना। यहाँ पर मैं एक चीज़ और बोलूँगी, ये देखिए ये इनके इस तरह के ब्रांचेज हैं, तो ऐसे लोग जीवन में ज़्यादा आते हैं जो इरिटेट करते होंगे, गुस्सा दिला दो, इनका काम ख़राब कर दो, ऐसे लोग बहुत आते होंगे इनके जीवन में। यहाँ पर एक मैं बोलूँगी कि ये देखिए इस तरह का लूप है, loop of seriousness, hard working होते हैं ये लोग। और यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलूँगी, ये देखिए ये ये देखिए नॉलेज की रेखा इनकी अच्छी है। और एक यहाँ पर इनके हाथ में ये देखिए सूर्य रेखा ऐसे जा रही है, और ये देखिए ये इस तरह से भाग्य रेखा में मिल रही है। यहाँ पर भी ये रेखा इस तरह का, ये देखिए ये ये इस तरह का ये त्रिशूल नुमा निशान बन रहा है ये इनके हाथ में। ये तो ये हाथ में बहुत कुछ कर गुजरने की टैलेंट, क्षमता है इनके अंदर। यहाँ पर मैं एक चीज़ और बताऊंगी, ये देखिए ये इस तरह का ट्री का सिंबल इनके हाथ में आ रहा है, ये देखिए ये इस तरह का ट्री का सिंबल इनके हाथ में आ रहा है ये। तो ये जैसे होता ना कि आपको जैसे पिता से भी लाभ मिलता है, साथ ही साथ अगर एक करियर, जब करियर बनाते हैं तो करियर में भी बहुत लाभ मिलता है। इस तरह की चीज़ें होती हैं, करियर में अच्छी ग्रोथ मिलना, अच्छी पोजीशन पे जाना, ये चीज़ें दिखाई देती हैं। यहाँ पर इनके हाथ में ये देखिए बुद्ध पर्वत बुद्ध पर्वत इनका मीडियम है। थोड़ा सा ना वर्बल स्किल्स कई बार पुअर होते हैं ऐसे लोगों के, या कहना चाहिए कि थोड़ा अपनी बातों को ना दबाना पड़ जाता है, दबा अपने मन की बात कह नहीं पाते दूसरों के आगे, या लगता है कि हम कहेंगे तो पता नहीं दूसरों को कैसा लगेगा, जैसे दबे दबे से रहना, इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं जीवन में। यहाँ पर अगर इनकी मैरिज लाइन भी देखें तो डिस्टर्ब मुझे लगती है, तो ऐसा लगता है कि अगर ये शादी कर भी लेती तो भी डिस्टर्बेंस इनके जीवन में आता। और ये देखिए रेखा का इतना नीचे झुकाव लेना है तो ये इस तरह का मैरिज में कई बार इंटरेस्ट नहीं होता ऐसे लोगों का, इस तरह की चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। ये देखिए यहाँ पर भी ये फोक सा निकल रहा है, ये इस तरह का ये झुकाव सा भी आ रहा है, इस तरह की चीज़ें देखने के बाद कि इसलिए इनका मैरिज में इंटरेस्ट नहीं है। अब ये देखिए यहाँ पर मंगल पर्वत की बात करें, मंगल पर्वत ये देखिए दोनों मंगल अच्छे हैं। इन्होंने पूछा भाई और फादर से क्या संबंध अच्छे हो सकते हैं। देखिए क्या होगा, फादर से संबंध धीरे धीरे अच्छे होंगे, भाई से संबंध इनके समय के साथ इनके अच्छे हो जाएंगे। भाई से संबंध जैसे अगर हम देखें तो थोड़े टाइम में दोनों संबंध अगर हम देख बात करें तो वो धीरे धीरे समय के साथ तीन से पाँच साल में धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट उनकी सोच में, उनके देखने के नज़रिए में आ जाएगा। जब ये चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं ना, तो जब इंसान का समय ठीक ना हो, मीडियम हो, तो इंसान के अपने घर वाले भी गलत समझते हैं, चाहे वो खुद दूसरों के लिए कितना ही कर रहा हो, चाहे वो घर वालों के लिए कितना ही डिवोटेड हो, लेकिन फिर भी वो, वो सब गलत समझते हैं। लेकिन जब इंसान का समय अच्छा होता है ना, तो बिना कुछ करे भी इंसान को इज्जत मिलती है। बस ये समय का खेल है इनका। अब यहाँ पे देखें तो चंद्र पर्वत अच्छा खासा है, और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये कहते हैं ना कि एक इंसान दूसरों के टुवर्ड्स एक प्योर फीलिंग रखना, कभी किसी के लिए बुरा नहीं सोचना, ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। और अगर हम बात करें तो धन कमाने के योग इनके ऑनलाइन के भी योग अच्छे हैं। अगर ये कहीं बाहर ट्रैवल्स अगर करना चाहती हैं तो उसके भी योग अच्छे इनके हाथ में दिखते हैं। और दूर रह के पैसे कमाने के योग या ऑनलाइन पैसे कमाने के योग ये भी दिखता है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह का बॉक्स भी है, ये देखिए प्रॉपर्टी का सुख भी जीवन में अच्छा आएगा। अब ये देखिए शुक्र पर्वत, सादा जीवन उच्च विचार में बिलीव करते हैं। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा चाह नहीं होती कि मेरे पास इतना बड़ा बंगला हो, मेरे पास गाड़ियाँ हो, ये हो वो हो। इनको होता है कि घर में सब खुश रहे, रिश्ते मेरे लिए पहले हैं और पैसा इंपॉर्टेंट है, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं होता। ये, ये उस तरह की सोच होती है कि पैसा मेरे पास इतना हो कि मेरा जीवन अच्छे से चल जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा ख्वाहिशें, बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशें इनके अंदर इतना नहीं सोचते ये लोग। इनको होता है कि मेरे परिवार वालों की, की खुशी मेरे लिए पहले है। अब चलते हैं इनके लेफ्ट हैंड पर, देखें वहाँ हमें क्या मिलता है। अब देखिए यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलूँगी, देखिए गुरु पर्वत के बारे में। गुरु पर्वत ये बताता है कि जब इस तरह का दबा हुआ गुरु पर्वत होता है ना तो लाइफ में अकेलापन काफ़ी ज़्यादा होता है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये देखिए, ये हृदय रेखा यहाँ तक आ रही है तो ये कई बार सरकारी लाभ भी दिलाता है या घर में किसी का सरकारी नौकरी में होना, सरकारी लाभ मिलना, इस तरह की चीज़ें। और एक चीज़ मैं बोलूँगी, ये देखिए, ये शुक्र वलय इनके हाथ में बन रहा है। जब भी ऐसा शुक्र वलय बनता है ना तो ये लोग दूसरों के लिए लकी होते हैं माता पिता के लिए भाई बहनों के लिए लकी होना इस तरह के इनका लक काम करता है। फ्रेंड के घर गई हैं, फ्रेंड मान लो परेशानी में, उसके फ्रेंड के दुख दर्द दूर होने शुरू हो जाते हैं। ये शुक्र वलय इस तरह से फल देता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये देखिए, ये इस तरह का गुरु वलय भी बन रहा है, तो स्पिरिचुअलिटी में अच्छा मन लगवा देता है। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये बहुत ही बढ़िया मछली का चिन्ह है, ये करियर ग्रोथ भी अच्छी बता रहा है ये। और अगर बात करें यहाँ पर, ये देखिए, ये देखिए सूर्य रेखा ये यूँ करती हुई जा रही है और ये देखिए भाग्य रेखा में जुड़ रही है इनकी, इनकी हल्की हल्की ये बुद्ध रेखा भी चल रही है। तो ये इस तरह से त्रिशूल नुमा निशान दोनों हाथों में होना, हालांकि लाइट है जो समय के साथ मुझे पूरी उम्मीद है कि थोड़े डार्क हो जाएंगे, तो वो चीज़ दिखाती है कि जीवन में आपके पास टैलेंट है, आप बहुत कुछ कर सकते हो, तो उस टैलेंट को आपको यूज़ करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर अगेन शनि पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है तो मन में टेंशन के कारण। ये देखिए सूर्य पर्वत का सपोर्ट आपको मिलता रहेगा, यानी पिता का सपोर्ट मिलता रहेगा। ये देखिए ये बुध पर्वत अगेन थोड़ा डाउन है। और अगर मैं बात करूं तो ये देखिए यहाँ पे ये लंबी लाइन है, ये सिंपैथी रखना दूसरों के टुवर्ड्स, ये चीज़ें दिखती हैं। तो थोड़ा ग्रीन कलर का यूज़ बढ़ाएंगे अपने जीवन में तो बुद्ध स्ट्रांग होगा, अपनी बात कह पाएंगे अपने, जैसे कई बार होता है इंसान अंदर ही अंदर घुट रहा होता है, वो चीज़ का एहसास होना। मंगल पर्वत अच्छा है, भाई की बहुत अच्छी सपोर्ट मिलेगी इनको, और भाई के से एक होता है ना कि आपस में बॉन्डिंग स्ट्रांग होना, वो भी चीज़ दिखती है। ये देखिए अगेन चंद्र पर्वत अच्छा है, मन में कोई ख़राब फीलिंग होना, धोखेबाजी या बदला लेना, ये सब फीलिंग्स नहीं है। अब यहाँ पर अगर देखें तो शुक्र अगेन, ये देखिए होता है ना कि आप अपने परिवार, अपने परिवार को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो, अपने परिवार रिश्ते इनको प्रायोरिटी देना। और देखिए किसी का सपोर्ट जीवन में बहुत अच्छा दिखाई देता है। ये देखिए मुझे बल्कि दो और लोगों का सपोर्ट जीवन में दिखता है, तीन लोगों का सपोर्ट इनके जीवन में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। यहाँ पर इनके हाथ में देखिए ये अगेन वही चीज़ मुझे दिख रही है रेखाओं में, ये कितना डिस्टर्बेंस है ये। तो जैसे ये मैंने कहा थर्टी फाइव तक आते आते काफ़ी डिस्टर्बेंस ख़त्म हो जाएगा। और अभी जो पिछला टाइम पीरियड था देखिए कितना ज़्यादा डिस्टर्ब है, उसके बाद से अब अब लगता होगा कि अब मैं फिर भी बहुत ठीक हूँ, अब आगे और देखेंगे तो और बेटर, अब आगे और देखेंगे तो और बेटर मुझे दिखता है। थर्टी एट तक आते आते तो पूरी तरह से सारी प्रॉब्लम से ख़त्म हो चुकी हो, हो चुकी होंगी।
तो ये चीज़ दिखाती है मस्तिष्क रेखा। ये देखिए, जब इतने बड़े बड़े मोटे मोटे यव के चिन्ह होते हैं ना, कई बार इंसान बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा लग रहा है कोई बंधन में बंधा हुआ, मैं आगे बढ़ नहीं पा रही, मैं अपनी इस परेशानी की वजह से बाहर नहीं होता ना, मैं कुछ कर नहीं पा रही, आगे नहीं बढ़ पा रही, ऐसा कुछ होता है। कई बार ऐसे लोगों को होता है कि कोर्ट केसेस हों या आ, कोई ऐसा बंधन की कोई बीमारी का जकड़ा हुआ, कोई इस तरह की प्रॉब्लम इस जो इंसान को जीवन में ग्रोथ नहीं लेने दे रही, इस तरह का। खैर अब ये पास्ट हो गया, अब धीरे धीरे अगर हम देखेंगे तो चीज़ें बेटरमेंट की ओर हमें दिखती हैं, पहले से प्रॉब्लम्स और ख़त्म होती जाएंगी स्टेप बाय स्टेप। अब ये देखिए यहाँ पर भी इनकी, ये देखिए ये आयु रेखा अगर हम देखें तो यहाँ पर ये देखिए डिस्टर्बेंस अलग ही दिख रहा है। तो ये इस तरह से जैसी थर्टी टू पे आएंगी अपने आप प्रॉब्लम ख़त्म होगी और धीरे धीरे देखिए ग्रोथ, खूब अच्छी ग्रोथ इनके जीवन में दिख रही है। तो ये इस तरह का सीन हमें इनके हाथ में दिखता है। ऐसी हृदय रेखा देखिए कितनी डिस्टर्ब है। हृदय रेखा जब इतनी डिस्टर्ब होती है ना तो बातों को दिल पे ले लेना। अब जैसे देखिए क्या होता है, जब गायत्री मंत्र का जाप करते हैं तो एक तरह का मेडिटेशन भी होता है। बातों को दिल पे ले लेना, या कई बार होता है कि आप मन में परेशानी सी चलते रहना कि भाई मेरे को मेरे साथ ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, तो दिल मतलब होता है ना हर वक्त रोते रहना, दिल में परेशानियां भरी रहना, दिल में सुकून नहीं है, ऐसा कुछ फील होना। इतने धोखे इतने झटके ऐसे लोगों ने खाए होते हैं जीवन में, तो ये चीज़ें दिखती है। और हेल्थ इश्यूज़ में भी कई बार होता है कि हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स होना, इस तरह की चीज़ें। तो लेकिन ज़्यादातर मैंने देखा है कि जब किसी को जीवन में दुख ज़्यादा देख लेता है तो वो उसकी हार्ट रेखा डिस्टर्ब होती है कि दिल में क्या होता है ना कि घबराहट सी भर जाता है, एक भर जाता है दिल में, और ऐसा लगता है दिल में सुकून नहीं है, दिल मन में दिल ऐसा लग रहा है कि एक होता है ना कि खुशी इसी का एहसास की कमी होना, वो चीज़ दिखता है। तो लेकिन फिर भी अब ये देखिए कि आगे जैसे हमने मस्तिष्क रेखा देखा कि धीरे धीरे इम्प्रूव कर रही है तो चीज़ें इम्प्रूवमेंट की ओर जाएंगी। भाग्य रेखा की बात करें तो देखिए यहाँ पर भाग्य रेखा काफ़ी हल्की है, ये देखिए, लेकिन फिर भी हल्की हल्की चल रही है। अब देखिए इनके लेफ्ट हैंड और राइट हैंड की बात करें तो लेफ्ट हैंड वो होती है जो परवरिश हमारे माता पिता हमें देते हैं, और राइट हैंड वो होता है जो जीवन में हम खुद करके दिखाते हैं। इनका राइट हैंड बहुत अच्छा है। राइट हैंड में हमने देखिए वहाँ पर लोटस का चिन्ह भी देखा, और हमने एक बड़ी मछली हमने इनके बुद्ध की जो बुद्ध रेखा थी वहाँ पर भी हमने देखी। तो वो चीज़ इंसान के जीवन में अच्छा पैसा, रुतबा, मान सम्मान भी लेकर आती है। बस सब चीज़ है कि अब समय आया है, अब हम ये कह सकते हैं समय आना शुरू हुआ है इनका। तो अब जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ये काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स भी देखेंगे और ग्रोथ और सक्सेस भी देखेंगी। तो ये चीज़ें मुझे इनके हाथ में लगती हैं। और बात करें तो इनकी जैसे जैसे हेल्थ इश्यूज़ ख़त्म होंगे वैसे वैसे चीज़ें ग्रोथ की ओर लेंगे। तो ओवरऑल हैंड अच्छा है, जीवन में अच्छी ग्रोथ सक्सेस दिखाता है। तो इनके सभी प्रश्नों के उत्तर हम दे चुके हैं। और देखिए ये भी जीवन कितना साफ स्वच्छ जीवन है, एक यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर। तो ये अब आगे इनके एक अच्छे श्योर्ड सक्सेसफुल एक अच्छे सुकून भरी ज़िंदगी की ओर इशारा करता है। तो ये था इनके हैंड का एनालिसिस। हम ईश्वर से प्रार्थना करेंगे जीवन में खूब खुशियाँ आएँ, खूब राइज करें।
धन्यवाद।